नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Amol Raut और स्वागत करता हूं आपका एक नए वीडियो में। दोस्तों आज हम देखेंगे Realme six की Unboxing. दो, दोस्तों ये फ़ोन आपको तेरह हज़ार चौदह हज़ार की रेंज में बढ़िया फ़ोन मिलता है। इसमें प्रोसेसर आपको जी नाइन्टी टी मिलता है। इसके अलावा ये रेंज में अगर आप देखेंगे तो इसमें Redmi Note nine Pro भी आपको मिलता है, उसमें सेवन ट्वेंटी जी प्रोसेसर है। लेकिन इसमें क्या क्या आपको फीचर्स अच्छे मिलते हैं, क्या ये फ़ोन के हाईलाइट्स है और क्या क्या स्पेसिफिकेशंस है, ये आज हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले आपको क्विक गाइड और इम्पोर्टेंट इंफॉर्मेशन गाइड मिलता है। उसके बाद एक सिम इजेक्टर पिन आपको देखने को मिलती है। उसके बाद काफ़ी मजबूत U S B to type C cable मिलती है। उसके बाद Realme का वूक फास्ट चार्जर जो कि थर्टी वाट चार्ज को सपोर्ट करता है। उसके बाद आता है एक सिंपल टी पी यू case जिससे कि आपका फ़ोन टूटने से बचे।
ऐसा मिलता है फ़ोन आपको। सामने से सिक्स पॉइंट फाइव इंच की full H D plus screen है, लेफ्ट से वॉल्यूम अप एंड डाउन की है और नीचे से three point five M M audio jack, U S B type C charging port और साउंड बार। राइट से है फिंगरप्रिंट स्कैनर और ऑन ऑफ बटन। ऊपर से कुछ भी नहीं है। बैक से है एक पॉलीकार्बोनेट बॉडी और इसमें sixty four plus eight plus two plus two ऐसे कैमराज और यहाँ पे है Realme के ब्रांडिंग। तो ऐसा कुछ फ़ोन आपको मिल जाता है। काफ़ी अच्छा screen रेशो यहाँ पे दिया गया है, ब्राइटनेस भी काफ़ी अच्छी है और यहाँ पे जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छी तरह से ये हाथ में बैठ जाता है। कर्व्ड डिस्प्ले है जो कि काफ़ी अच्छी ग्रिप आपके हाथ को देती है। और ऐसा ही कुछ फ़ोन आपको मिलता है। सेटिंग में अगर हम जाके देखते हैं तो इसमें अभी अभी मुझे दो अपडेट्स आए हैं, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। नीचे जाने के बाद जैसे मैं अबाउट फ़ोन में जाता हूँ, अबाउट फ़ोन में जाने के बाद देखिए Realme six का नाम है वर्जन बेस बैंड कर्नल और Realme you आई इसको आउट ऑफ बॉक्स मुझे मिला है अपडेट के बाद, जो कि काफ़ी अच्छा है। आपको इस पर भी वीडियो फ्यूचर में मिलेगी। रैम है four G B, processor octa core है जो कि जी नाइन्टी टी का प्रोसेसर है और out of sixty four G B forty eight point three G B आपको अवेलेबल मिल जाती है। और अगर हम जाते हैं सॉफ्टवेयर अपडेट्स में और इसका सब सॉफ्टवेयर अगर हम देख लेते हैं Realme U I जो कि एंड्रॉयड टेन बेस है, ये यहाँ पे हमको देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे आगे आपको नब्बे हर्ट्ज़ का डिस्प्ले मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छा यहाँ पे माना गया है। और यहाँ पे नब्बे हर्ट्ज़ का डिस्प्ले यहाँ पे आपको देखने को मिलता है, काफ़ी अच्छा यूआई है। और screen काफ़ी स्मूदर यानी स्मूथ, बहुत स्मूथ screen है। देखिए यहाँ पे जैसे ही मैं डबल टैप करता हूँ काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स मुझे यहाँ पे हैप्टिक फीडबैक मिल रहा है, काफ़ी स्मूथ मैं फील कर रहा हूँ। और अगर camera देखते हैं तो camera में आपको ये देखिए back sixty four plus eight plus two plus two ऐसा camera कॉम्बिनेशन यहाँ पे दिया गया है। क्वाड camera setup है काफ़ी। ये देखिए यूआई भी काफ़ी अच्छा है camera का। यहाँ पे नाइट मोड, फोटो, पोर्ट्रेट काफ़ी सारे ऑप्शन यहाँ पे दिए गए। मोर में भी आपको expert, ultra micro, panorama, time lapse और स्लोमो भी इसमें दिया गया है। अगर हम फ्रंट कैमरे की बात करते हैं तो फ्रंट कैमरा में आपको सोलह मेगापिक्सल का सिंगल, ये देखिए जैसे मैं यहाँ पे मूव करता हूँ, जैसे मैं बैक से फ्रंट में मूव करता हूँ, यहाँ पे एक सर्कल कैमरा के अराउंड देखने को मिलता है, जो कि काफ़ी अच्छी यहाँ पे लगता है। तो डे नाइट पिक्चर ये काफ़ी अच्छी तरह से ले लेता है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं। थोड़ा स्मूदर ये screen screen को कर देता है, जो कि Realme Oppo के सभी फ़ोन्स में जो होता है वो इसी फ़ोन इस फ़ोन में भी है। और वीडियो का भी आपको फोर के तक का ऑप्शन आप यहाँ पे देख सकते हैं। यही था इस फ़ोन का रिव्यू। फ़ोन कैसा है, आपको क्या अच्छा लगा इस फ़ोन में, आप कमेंट करके बता सकते हैं। और मिलते हैं अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।